नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका kk science study point में। और कल हमने कराया था कोऑर्डिनेट बॉन्ड केमिस्ट्री में, और आज हम कराएंगे हाइड्रोजन बॉन्ड। हाइड्रोजन बंध। दूसरा हमने कराया कोवेलेंट बॉन्ड, और तीसरा हमने कराया था रात कोऑर्डिनेट बॉन्ड, और आज हम कराएंगे हाइड्रोजन बॉन्ड। तो इसकी डेफिनेशन है, जब किसी अधिक ऋण विद्युती ऋण विद्युती एफ ओ और एन के परमाणु के परमाणु हाइड्रोजन परमाणु के साथ जुड़ते हैं तो उनके बीच में एक बंध बनता है, जिसे क्या कहते हैं हम, जिसे हाइड्रोजन बॉन्ड कहा जाता है। और इसे कटी लाइन, कटी लाइन, डॉटेड लाइन ये से शो करते हैं।
तो ये हाइड्रोजन बॉन्ड की डेफिनेशन थी। जब किसी अधिक ऋण विद्युतीय एफ ओ एन, इसमें एफ एन का मतलब ये है कि एफ ऑक्सीजन से ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव होता है, जबकि ऑक्सीजन नाइट्रोजन से ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव होता है। तो जब किसी अधिक ऋण विद्युतीय तत्व, जब किसी अधिक ऋण विद्युतीय तत्व के परमाणु हाइड्रोजन परमाणु के साथ जुड़ते हैं तो उनके बीच में एक बॉन्ड बनता है जिसे हाइड्रोजन बॉन्ड कहा जाता है। इसे कटी लाइन या डॉटेड लाइन से शो करते हैं। अब टाइप्स ऑफ हाइड्रोजन बॉन्ड, तो लिखेंगे यह दो प्रकार का होता है। पहला है अंतराणुक हाइड्रोजन बॉन्ड, बॉन्ड इसे इंग्लिश में लिखते हैं हम intermolecular hydrogen bond, और दूसरा है अंतःअणुक हाइड्रोजन बंध। इसे लिखते हैं intramolecular hydrogen bond. तो हाइड्रोजन बॉन्ड के ये दो प्रकार हैं। इसमें हम पहला कराते हैं, पहला लेंगे हम अंतराणुक हाइड्रोजन बॉन्ड या intermolecular hydrogen bond. इसमें हम पहला लेंगे intermolecular hydrogen bond.
इसकी डेफिनेशन है किसी पदार्थ के दो या दो से अधिक, किसी पदार्थ के दो या दो से अधिक अणुओं के बीच के बीच बनने वाले बनने वाले बंध को intermolecular intermolecular hydrogen bond कहते हैं। इसका एग्जाम्पल होता है H F, H two O और N H three E T C. तो इसमें हम एच एफ का लेंगे एच एफ, फिर क्या जाएगा इसमें हाइड्रोजन बॉन्ड आएगा, फिर ये एच जुड़ेगा, फिर एफ, फिर डॉटेड लाइन आएगी, फिर एच और एफ, एच एफ, और ये आगे तक ऐसे ही जुड़ता चला जाएगा। इसे ही क्या कहते हैं हम, intermolecular hydrogen bond. फिर दूसरा है इंट्रामोलिकुलर, इंट्रा अंत अणुक, दूसरा है इंट्रामोलिकुलर हाइड्रोजन बॉन्ड या अंतः अणुक हाइड्रोजन बंध, हाइड्रोजन। तो इसकी डेफिनेशन है किसी किसी एक ही अणु के भीतर बनने वाले बंध को intra molecular hydrogen bond कहते हैं। तो इसकी डेफिनेशन है, किसी एक ही अणु के भीतर बनने वाले बंध को intra molecular hydrogen bond कहते हैं। इसका एग्जाम्पल है ऑर्थो नाइट्रोफिनोल और इसका दूसरा एग्जाम्पल है ऑर्थो हाइड्रोक्सी बेंजल्डिहाइड। ऑर्थो नाइट्रोफिनोल को लेंगे, इसका एग्जाम्पल कराएंगे तो ये इस टाइप से होगा। पहले बेंजीन बनाएंगे, फिर रिंग लगाएंगे उसमें, या O H N double bond O और कोऑर्डिनेट बॉन्ड ओ, और इनके बीच में बनेगा intra molecular hydrogen bond और इसका नाम है ऑर्थो नाइट्रोफिनोल। ये इसकी पैरा पोजीशन है, ये इसकी ऑर्थो पोजीशन है और ये इसकी मेटा पोजीशन है। जो जिसके सामने है वो उसकी पोजीशन होती है। इसके सामने पैरा तो ये भी पैरा, ये ऑर्थो तो ये भी ऑर्थो, ये मेटा तो सामने वाली भी मेटा। अब आता है फिनॉल। फिनॉल का फॉर्मूला होता है बेंजीन के ऊपर ओ एच ग्रुप लगा हुआ, इसे हम बोलते हैं ऑल, और ये है फिनॉल। कभी-कभी क्वेश्चन आता है कि एच टू ओ द्रव है जबकि एच टू एस गैस है, क्यों?
ये कई बार पूछा गया क्वेश्चन कि एच टू ओ द्रव है जबकि एच टू एस गैस है, क्यों? तो इसका आंसर हो जाएगा एच टू ओ में हाइड्रोजन बॉन्ड पाया जाता है जबकि एच टू एस में नहीं, इसलिए इसलिए एच टू ओ द्रव है और एच टू एस गैस है। बस यही इसका कारण है, क्योंकि एच टू ओ में हाइड्रोजन बॉन्ड होता है जबकि एच टू एस में हाइड्रोजन बॉन्ड नहीं होता, इसलिए एच टू एस गैस है। बस यही एक कारण है इसका। और ये दो नंबर में क्वेश्चन आता है। दोस्तों, अगर हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। Thank you.